बोलिवूड एक्टर सोनू सूध ने पिछले कई हपतों से एक ऐसा जिम्मा उठाया हुआ है जिसके चलते उन्हें चारो तरफ से तारीफे मिल रही है लोकडाउन में अपने घरों से मीलो दूर फसे बेबस मजदूरों को सोनू उनके घर बेजने का काम कर रहे हैं सोनू ने बस से लेकर फ्लाइट तक का इंतजाम करके एसे मजदूर लोगों को उनके घर बेजा है वह लगातार बिना रुके ये काम कर रहे हैं और अब तो उन्होंने एक हेल्प लाइन नंबर भी जारी कर दिया है सोनू से जो भी लोग मेशेज या ट्वीट करके मदद मांग रहे हैं उन्हें वो जबाब दे रहे हैं आली में सोनू सूद ने एक ट्वीट को रीट्वीट किया है जिसे खूब लाइक और शेयर किया जा रहा है ये एक वीडियो है जिसमें एक छोटी सी बच्ची अपनी बात केमरी के आगे के रही है वीडियो शुरू होने पर जो पहली बात बच्ची बोलती है वो ये कि ठीक है ठीक है पापा में बोल रही है इसके बात बच्ची कहती है सोनु अंकल सुना है आप लोगों को घर बेज रहे हो पापा पूछ रहे हैं कि क्या आप मम्मी को नानी के घर बेज देंगे मुझे बता देना सोनु सूद ने इस वीडियो को रीट्वीट करते वे लिखा अब ये कुछ बहुत ज्यादा चैलेंजिंग काम है मैं अपना बेश्ट देने की कोशिस करूँगा इसके आगे सोनु ने सेतानी वाला विंक इमोजीवी बना दिया है सोनु सूद द्वारा रीट्वीट किये गए इस वीडियो को तमाम लोगों ने लाइक और शेयर किया है